अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ अच्छे से होंगे। तो welcome है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि आप अपने मोबाइल के ज़रिए से और अपने पासपोर्ट नंबर के ज़रिए से आप अपना मोफा और अपना वीज़ा चेक कैसे कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजी है। आप किसी भी कंप्यूटर पर जाने की ज़रूरत नहीं है और किसी को कहने की ज़रूरत नहीं है कि हमारा ये चेक कीजिए सही है या गलत है। अगर आपका मोफा नंबर चलो अप्लाई हो गया है, आपका मोफा नंबर आ भी गया है, एप्लीकेशन नंबर आ गया है, तो आप जो है अपने मोबाइल के ज़रिए से आप घर बैठे ही आप अपने मोबाइल से अपना मोफा और वीज़ा चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि मोफा आखिर होता क्या है। मोफा एक शॉर्टकट नेम है जिसे हम मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेनर अफेयर्स कहते हैं, हिंदी में इसे विदेश मंत्रालय कहा जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आपको किसी वर्क परमिट की ज़रूरत है या किसी वीज़ा की ज़रूरत है किसी भी देश का, ख़ास करके हम सऊदी में हैं तो सऊदी की बात करते हैं। तो अगर आपको सऊदी में वर्क परमिट का ज़रूरत है, workvisa का ज़रूरत है, तो आप सबसे पहले आप किसी दोस्त को, आप किसी रिश्तेदार को, आप किसी भी जानने पहचानने वाले को ही बोलेंगे कि भाई कोई वीज़ा अगर होगा तो बताइएगा, या खुद से आप अप्लाई ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, या आप खुद से भी ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, या जो है आप किसी एजेंट को किसी ऑफिस में जाकर वीज़ा के लिए बोलते हैं। खास करके ज़्यादातर लोग एजेंट को ही पकड़ते हैं और एजेंट से ही सारा काम करवाते हैं। और एजेंट आपको गोल गोल घुमाते रहता है कि आज लग जाएगा वीज़ा आपका, आज मोफा नंबर आ जाएगा, ये हो जाएगा। तो बहुत सारे टाइम आपका वेस्ट कर देता है और आपको चेक करना नहीं आता है, इस वजह से उसके ही चक्कर में आप घूमते रहते हैं। तो इसी वजह से ये वीडियो मैं बना रहा हूँ कि कोई भी भाई आसानी से अपने मोबाइल के ही ज़रिए से अपने घर बैठे ही अपना मोफा और वीज़ा चेक कर सकता है। तो मान लीजिए कि आपने वीज़ा का अप्लाई कर दिया है, या एजेंट के ज़रिए से किया है, या आपने खुद से किया है, या किसी रिश्तेदार या भाई दोस्त किसी से भी आपने वीज़ा लिया है, तो आपका सबसे पहले मेडिकल होता है। मेडिकल के होने के बाद आपका जो मेडिकल का रिपोर्ट है और पासपोर्ट का जो पूरा डिटेल है, जो saudi arab का ऑफिशियल वेबसाइट है मिनिस्ट्री ऑफ अफेयर्स का, वहाँ पर अपलोड किया जाता है। फिर अपलोड करने के बाद 15 से 45 दिन या 30 दिन के अंदर आपको वहाँ से एक नंबर जनरेट किया जाता है उस वेबसाइट पर, उसे ही मोफा नंबर कहा जाता है या एप्लीकेशन नंबर भी कह सकते हैं आप। वो नंबर जनरेट होने के बाद फिर आपका अगला प्रोसेस होता है वीज़ा स्टम्पिंग का। तो 15 से 30 दिन या 45 दिन के अंदर आपका वीज़ा स्टम्पिंग वगैरह सब कंप्लीट हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अपना वीज़ा और मोफा कैसे चेक कर सकते हैं। तो और अगर आपका मोफा नंबर आया है या मोफा नंबर जो जनरेट हुआ है वो ओरिजिनल है या फेक है, तो ये सब जानने के लिए पूरी वीडियो को आप लोग ज़रूर देखिएगा। और इस वीडियो में इस वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप आसानी से वहां से क्लिक करके आप अपना मोफा और वीज़ा चेक कर सकते हैं आसानी से। तो देर न करते हुए चलिए चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन के ऊपर और उसके बाद दिखाते हैं आपको कि वीज़ा और मोफा आपको कैसे चेक कर सकते हैं।
तो सबसे पहले हम आ जाएंगे मोबाइल की स्क्रीन पर और यहाँ पर आप गूगल सर्च में भी जा सकते हैं या क्रोम ब्राउज़र ओपन कर सकते हैं। तो हमने क्रोम ब्राउज़र ओपन किया है और यहाँ पर लिखेंगे हम visa dot mofa dot G O V dot S A dot person, P E R S O N, ऐसा लिखेंगे तो भी आ जाएगा, या आप पी ई आर लिखेंगे तो भी आ जाएगा। तो उसके बाद यहाँ पर उसका ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगा, आप यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद आप वह इसको क्लिक करेंगे। उसके बाद आप ये अरबी में आएगा, अगर अरबी में आएगा तो इसको आप थ्री डॉट पर क्लिक करके आप ट्रांसलेट कर लीजिए, इंग्लिश या हिंदी में आप ट्रांसलेट कर सकते हैं। उसके बाद ये जो पहला ऑप्शन आपको दिख रहा है यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आपका वेबसाइट खुल जाएगा। इस तरीके से आपके स्क्रीन के ऊपर अरबी में सब लिख कर आएगा, तो आप उसे इंग्लिश में ट्रांसलेट कर लीजिए या और भी भाषा है उसमें भी आप क्लिक करके ट्रांसलेट कर सकते हैं। हालांकि ये हिंदी में ट्रांसलेट हुआ है, इसे हम फिर से थ्री डॉट पर क्लिक करके इंग्लिश में कन्वर्ट कर लेंगे। उसके बाद हम आप यहाँ पर देख सकते हैं पासपोर्ट नंबर लिखा हुआ है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर अपना पासपोर्ट नंबर डालेंगे। जो भी आपका पासपोर्ट नंबर है, किसी भी मुल्क में आप देख रहे हैं वीडियो को, अपना पासपोर्ट नंबर यहाँ पर आप डाल सकते हैं। फर्स्ट वाले कॉलम में यहाँ पर आप अपना पासपोर्ट नंबर डालिए। तो हमने पासपोर्ट नंबर यहाँ पर डाल दिया है। उसके बाद आता है कंट्री नेम। जो आपका कंट्री है, चाहे इंडियन हो, पाकिस्तानी हो, बांग्लादेशी भाई हो, कोई भी हो, आप अपना कंट्री सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद अगला स्टेप आएगा आपका वीज़ा का, कौन से टाइप का वीज़ा है आपका, हज, उमरा, विजिट, ट्रेवल, कोई भी है। हमारा workvisa का हम अप्लाई कर रहे हैं, उसके लिए हम जानकारी ले रहे हैं, तो हम यहाँ पर workvisa पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर अगला स्टेप है जहाँ पर आपका वीज़ा इशू हुआ है, जिस एम्बेसी में, जिस कंसुलेट में हुआ है, आप वहाँ पर उस एरिया का नाम ओपन करेंगे। जैसे ये मुंबई है तो हमने मुंबई का ओपन कर रहा है, आप न्यू दिल्ली का है या किसी और एरिया का है तो वहाँ पर आप क्लिक करके आप उसकी जानकारी ले सकते हैं। तो हमने वहाँ पर मुंबई क्लिक किया, हम मुंबई का चेक कर रहे हैं। उसके बाद अगला स्टेप आता है कैप्चर नंबर का। जो भी ये कैप्चर नंबर आपको दिख रहा है यहाँ पर इंटर करेंगे। जैसे ये कैप्चर नंबर है eight four nine six nine zero. फिर हमने ये क्लिक करके जो सर्च सर्च का बटन है वहाँ पर हम क्लिक करेंगे। फिर इस तरीके का आपका इंटरफेस आ जाएगा, पूरा डिटेल आपके सामने आ जाएगा। आपका वीज़ा स्टैंपिंग हो गया है तो सामने लिख कर आ जाएगा कि आपका काम हो गया है, मतलब वीज़ा स्टैंपिंग वगैरह सब कुछ हो गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो आपका फ़ोटो है इसके ऊपर स्टैंपिंग वगैरह सब हो चुका है। उसके बाद जो नीचे दिखा हुआ है वही मोफा नंबर है, आ, मतलब कि पूरा कंप्लीट आपका हो गया है। अगर आपका मोफा नंबर या वीज़ा स्टैंपिंग वगैरह नहीं होगा तो वहाँ पर कुछ भी नंबर लिखा नहीं आएगा, तो वो जगह आपका खाली रहेगा। तो आप समझ सकते हैं कि आपका मोफा नंबर और आपका जो है वीज़ा स्टैंपिंग वगैरह कुछ भी नहीं हुआ है। तो आपका अगर वीज़ा स्टैंपिंग वगैरह हुआ है या मोफा नंबर सब जनरेट हो चुका है तो ये आपका यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा, आपका पूरा नाम दिखेगा, आप किस काम के लिए आ रहे हैं, कौन सा workvisa है या किस कौन सा है, आपका पूरा डिटेल, आपका पूरा पासपोर्ट का डिटेल, हर चीज़ यहाँ पर दिखाई देगा।
तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कि बहुत ही आसान तरीके से अपने पासपोर्ट के ज़रिए से आप अपना मोफा और वीज़ा चेक कर सकते हैं और ये ओरिजिनल है या फेक है, आप पूरी जानकारी अपने मोबाइल से ही ले सकते हैं। तो उम्मीद है कि वीडियो में आप लोग को पूरी जानकारी मिल गई होगी कि आप अपना मोफा और वीज़ा कैसे चेक कर सकते हैं। तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा ताकि और भी भाई लोग जान सकें कि आप अपने घर बैठे ही अपने पासपोर्ट नंबर के ज़रिए से आसानी से, बहुत ही आसान तरीके से आप अपना मोफा और वीज़ा चेक कर सकते हैं। और जो लोग भी भाई चैनल पर वीडियो को देख रहे हैं पहली बार, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस तरीके का इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं अपने चैनल पर अपलोड करते रहता हूं। और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में इंशाअल्लाह। आप लोग अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।